Hello everyone, आज का जो मेरा सेशन है उसका टाइटल अगर आप ध्यान से देखें तो क्या है, gain more in less time. इसका क्या मीनिंग? देखिए, JEE Mains और एडवांस 2020 एग्जाम हो गया। ऐसा लग रहा था कि शायद ये एग्जाम डिले हो जाएगा, कब होगा पता नहीं। अच्छा, अभी भी due to Covid schools open नहीं हुए, हुए हैं तो पार्शियली हुए। कई बच्चे जिन्होंने टेंथ से इलेवेंथ में आए उनकी भी अभी प्रॉपर स्टडी नहीं हुई, जो इलेवेंथ से ट्वेल्थ आए उनके भी इलेवेंथ के टॉपिक हो सकता है अच्छे से कवर ना हुए हों। यानी हर एक स्टूडेंट में बहुत इफेक्ट आया है। और अब क्योंकि एग्जाम हमें दिख रहे हैं होते हुए, तो हमें यह भी समझ में आता है कि 21 या आने वाले समय 22 में एग्जाम टाइम पे होंगे। कम टाइम बचा है और pressure day by day build हो रहा है। तो इस कम टाइम में हम कैसे पढ़ाई करें कि एक अच्छे स्कोर को कर पाए। अभी ये भी क्लियर नहीं हो सकता इस बार थोड़ा सिलेबस कम हो, हो सकता है लेवल डिफिकल्टी कम हो, पर मैं आप सबको एक बात बोलूंगा कि सिलेबस कम होता है या क्या होता है, अभी बहुत आइडियल सिलेबस है इलेवेंथ ट्वेल्थ का। ये पूरा सिलेबस आपको आज नहीं तो कल काम आना है, तो आपको पूरा ही सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। कई बार कुछ टॉपिक हटा भी दिए जाते हैं पर उनके लिंक होते हैं तो हमें वो पढ़ने ही पड़ते हैं। तो इस बचे हुए टाइम को भी अगर हम प्रॉपर यूटिलाइज कर लें, क्योंकि ऑब्वियसली इलेवेंथ ट्वेल्थ के पेपर मार्च में होंगे, मार्च के हिसाब से देखें तो हमारे पास सिक्स मंथ है, JEE का पेपर भी हमारे पास आने वाला है, तो इतने कम समय में हम कैसे अचीव करें अपने टारगेट को, अपने गोल को कैसे सेट करें। नंबर वन, आप प्रिपरेशन में एक चेंज लाइए। देखिए, आप पिछले कुछ सालों के एग्जाम्स देख रहे होंगे तो JEE में टफ क्वेश्चन से नहीं, कंसेप्चुअल पढ़ाई करने से सिलेक्शन या नंबर आते हैं। एनसीईआरटी पे बेस्ड पेपर होता है, यह हमेशा बोला जाता है, हम एनसीईआरटी की बुक भी सॉल्व कर लेते हैं पर फिर भी JEE के क्वेश्चंस नहीं बनते, क्योंकि जब हम सब्जेक्टिव एग्जाम की बात करते हैं तो एनसीईआरटी को सॉल्व करने का तरीका अलग होता है, पर इसी क्वेश्चन को अगर हम ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो हमारा अप्रोच बिल्कुल अलग होना चाहिए। कई बार हम बेसिक कंसेप्ट को छोड़ देते हैं, इसलिए हमें डिफिकल्ट प्रॉब्लम नहीं बनती। कई बच्चों को यह भी मिसकंसेप्शन होता है कि टफ प्रॉब्लम करने से JEE में सिलेक्शन होता है। मैं पहले क्लियर कर दूं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने पिछले कई सालों के एक्चुअल पेपर्स के एनालिसिस लिए, आप जब देखोगे तो आप समझोगे कि ये बेस प्रिपरेशन से आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। कई बार हम कई सारी बुक्स बड़ी बड़ी सॉल्व करने लग जाते हैं और कंफ्यूज होने लगते हैं क्योंकि वो खत्म नहीं होती, ऐसे में हम परेशान होते हैं। मैं आप सबको एक बात बोलूंगा, आप एक बेस बुक ले लें, चाहे तो एनसीईआरटी ले लें, चाहे आरडी शर्मा ले लें, चाहे सिंगेज ले लें, जितनी बड़ी बुक लेंगे टाइम उतना ज्यादा लगेगा, इसलिए कोई भी एक बुक ले लें, आप एनसीईआरटी भी ले लें और उसको अच्छे से कंसेप्ट बना के करें और बेसिक पर बहुत वर्क करें तो आप अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। और अब इसमें आपको impetus gurukul भी हेल्प करेगा। तो आने वाले दिनों में जो मेरे सेशन होंगे सेशन बहुत स्मॉल होगा पर गेन बहुत ज्यादा होगा, ये मैं श्योर हूं। तो आप इस सीरीज को, मतलब इस सीरीज का टाइटल भी यही होगा, इस सीरीज के हर सेशन को देखिएगा, हर वीडियो को देखिएगा, आपको बहुत हेल्प करेंगे। दूसरी बात, आप अपनी पढ़ाई को एक सिस्टमेटिक करना चालू करें, हर टॉपिक को कंप्लीट करें। कंप्लीट करने के बाद इलेवेंथ या ट्वेल्थ जिस भी क्लास में आप हैं, और ये सेशन नॉट ओनली कि इलेवेंथ ट्वेल्थ JEE के काम के होंगे, ये सेशन सबके लिए काम के हैं। आप इलेवेंथ क्लास में काम के हैं, ट्वेल्थ में काम के हैं, JEE दे रहे हैं, एनडीए दे रहे हैं, निमसेट दे रहे हैं, हर एग्जाम के लिए सेशंस बहुत यूजफुल होंगे। क्योंकि इन सेशंस में मैंने प्लान ये किया है कि सेशन बहुत स्मॉल होगा, पर उसमें हर सेशन में कुछ एक ऐसी चीजें कवर होंगी जो आपके हमेशा काम आने वाली। अभी होता क्या, कई बार हम बहुत ज्यादा चीजों के लिए टाइम खराब करते हैं और एंड रिजल्ट हमें पता चलता है कुछ अच्छे से क्लियर ही नहीं हुआ। इसके अपोजिट हम अब चलेंगे कि कम टाइम देके भी हम ज्यादा गेन करें। दूसरा, एक डिसिप्लिन में पढ़ाई करने की आदत डालिए। अगर डिसिप्लिन से पढ़ाई नहीं हो रही, मैं कहूंगा आप तुरंत जुड़ जाएं, किसी भी कोर्स से, ऑनलाइन कोर्स से जुड़ जाएं या क्लासरूम कोर्स से। आप 15 तारीख के बाद जैसे क्लासरूम भी ओपन हो रहे हैं, कोचिंग क्लासेस भी ओपन हो रहे हैं, कहीं पे भी। पर एक चीज जरूरी है कि आपका सेल्फ डिसिप्लिन के साथ पढ़ाई हो। आज impetus gurukul से ढेरों बच्चे ऑनलाइन कोर्स से जुड़े हुए हैं, हर जगह के जुड़े हुए हैं, स्पेशली दिल्ली, बॉम्बे, कोटा, हर जगह के बच्चे। उनको अच्छा लगता है पढ़ाना, मेरा सिंपल वे में मैं पढ़ाता हूं, आपको अच्छा लगता है आप भी जुड़ सकते हैं। नहीं जुड़ते, सेल्फ पढ़ाई करते हैं तो भी एक रूल हमेशा बना लें कि बहुत ही डिसिप्लिन के साथ पढ़ाई करें, हर टॉपिक को अच्छे से कवर करें और ऑर्डर में पढ़ें। इलेवेंथ क्लास का सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अभी अभी में मैंने देखा कई बच्चों के मैसेज आए कि sir due to Covid eleventh का सिलेबस हम लोगों का अच्छे से कवर नहीं हो पाया था और अभी ट्वेल्थ का सिलेबस का भी प्रेशर आ गया, क्या करें, इलेवेंथ के सिलेबस को छोड़ दें या इलेवेंथ दोबारा दे दें। जो बच्चा इलेवेंथ में है उसने अभी इलेवेंथ को प्रॉपर तरीके से पढ़ना चालू नहीं किया। सबसे पहले मैं एक बात बहुत क्लियर कर दूं कि इलेवेंथ के सिलेबस को हमें छोड़ना नहीं है, इलेवेंथ के सिलेबस को हमें कंप्लीट करना है, परेशान बिल्कुल नहीं होना है। परेशान होने से कभी भी किसी चीज का हल नहीं निकलता, ये बात दिमाग में रखिए। आप, आप अपने गोल को सेट करिए और बस स्टार्ट कर दीजिए। इलेवेंथ का सिलेबस सबसे इंपॉर्टेंट सिलेबस में से, अगर आपको अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री नहीं आता तो आप ट्वेल्थ के मैथ्स में कभी भी कमांड नहीं ला सकते। मैं मैथ्स का टीचर हूं इसलिए मैथ्स के हिसाब से बता रहा हूं, पर यह बात फिजिक्स पे भी, केमिस्ट्री पे भी, हर सब्जेक्ट पे एप्लीकेबल है। तो आप लोगों को इलेवेंथ के टॉपिक को रिवाइज करना चाहिए। अगर आप ट्वेल्थ में हैं तो एटलीस्ट इलेवेंथ की ट्रिग्नोमेट्री के कंसेप्ट और इलेवेंथ के अलजेब्रा के कंसेप्ट का रिवीजन जरूर कर लें। अगर आप Class 11th में हैं तो अभी ट्वेल्थ के सिलेबस की चिंता करने की जगह इलेवेंथ के सिलेबस को अच्छे से करें, एक ऑर्डर में पढ़ना चालू करें, एक बुक को कंप्लीट करने का टारगेट रखें, बल्कि टारगेट ये रखें कि एक ही बुक को आप कम से कम 4 या 5 बार कर पाएं। 4-5 बुक को आधी अधूरी करने से कई गुना अच्छा है कि एक सिंगल बुक को कई बार सॉल्व कर लिया जाए।
दूसरा, जो एग्जाम दे रहे हैं उसके प्रीवियस ईयर के पेपर्स को बहुत अच्छे से स्टडी करें, कंसेप्ट बना के पढ़ाई करें और बस अब मूव कर जाएं। अब पीछे मुड़ के ना देखें, अब दुनिया पूरी आगे निकल गई है, अब कुछ नहीं रुकने वाला। अब ये जो है वो चलता रहेगा, कोविड चलता रहेगा, अभी स्कूल खुलने में भी टाइम लगेगा, ये एकेडमिक ईयर ऐसे ही जाने वाला है। तो इस एकेडमिक ईयर में हमें खुद से डिसिप्लिन रह के ही काम करना पड़ेगा, हमें अपने पेरेंट्स से सीखना पड़ेगा। आप देखिए कई सारी ऐसी सर्विसेज थी जो कि कोविड के दिनों में भी एक भी दिन बंद नहीं हुई और आज लगभग सारी चीजें खुल गई, हर इंसान अपने काम कर रहे हैं। तो हम स्टूडेंट क्यों रुके? हमें भी फिर से मेहनत करनी है और ज्यादा करनी है, हमें हमारे हाथ में बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो बिल्कुल इमीडिएटली एक्शन लीजिए, प्लान से जुट जाइए, खूब मेहनत करिए। 21 और 22 वाले सभी बच्चों को मैं एक ही बात बोलूंगा, अभी भी वक्त है, आप अगर अभी भी प्रॉपर तरीके से पढ़ाई करेंगे, कंसेप्ट बना के पढ़ाई करेंगे, तो नॉट ओनली कि आप इलेवेंथ ट्वेल्थ में परफॉर्म करेंगे, आप JEE या नीट में भी अच्छा परफॉर्म करेंगे। और परफॉर्मेंस इस बात पे डिपेंड करती है कि आपके इनपुट कैसे हैं, और इनपुट बिना एक्शन के नहीं होते। केवल सोचते रहने से कभी भी कभी रिजल्ट नहीं मिलता। तो सोचना बंद, एक्शन चालू। क्या आप आज एक सबसे पहला काम इस सेशन को सुनने के बाद एक ब्लैंक पेपर लीजिए, आप अगर इलेवेंथ में तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ कि कौन कौन से टॉपिक आते हैं आपको, कौन कौन से नहीं आते हैं। जो आते हैं उनके लेवल को असेस करिए बिना बुक खोले, और जो नहीं आते उनको बुक से पढ़ना चालू करिए। एक प्रॉपर तरीके से सिटिंग प्लान बनाइए, टाइम टेबल मत बनाइए। हर रात सोने से पहले ये प्लान बनाइए कि कल क्या-क्या टॉपिक कवर करने हैं, और दिन भर आपको जो आपके पास टाइम है, क्योंकि अभी देखिए आप लोग बहुत सारी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करते हैं, आपको कहीं ज्यादा आना जाना नहीं होता, तो अगर अभी देखें आप तो अभी आपके पास सबसे ज्यादा टाइम है। सोचिए जब आप स्कूल जाते थे तो स्कूल भी जाना है, कोचिंग क्लास भी जाना है और सेल्फ स्टडी भी करनी है। आज लगभग आप सब कुछ घर पे रहते हुए करते हैं, फिर भी अगर आप परेशान या कंफ्यूज होते हैं तो ये अच्छी बात नहीं है। और इसमें एक चीज जरूर इंक्लूड करिए, ये मेरा पर्सनल सजेशन है कि एवरी डे आप 30 से 45 मिनट की एक्सरसाइज या योग जरूर करना चालू करिए, क्योंकि घर में हम एक जगह बंधे रहते हैं तो हमें मेंटल फ्रेशनेस नहीं मिलती, वो बहुत जरूरी है किसी भी काम के लिए। तो आप सभी बच्चों को मैं एक ही बात बोलूंगा कि ट्राई करिए कि 30 से 40 मिनट की रोज एक्सरसाइज करिए, अपने सुबह प्रॉपर तरीके से पढ़ने बैठिए, सब्जेक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन करिए, किस सब्जेक्ट में वीक है उसको ज्यादा टाइम दीजिए, जिस सब्जेक्ट में स्ट्रांग है उसमें अपने स्ट्रांग होने का आप मिस-, मिसयूज ना करें, बल्कि उसको और स्ट्रांग बनाने की कोशिश करें, क्योंकि वो आपको रैंक दिलाएगा। जो वीक है वो पढ़ने से आपका सिलेक्शन होगा। तो अच्छे माइंड से पढ़ाई करिए। Thank you, all the best, खुश रहो आप।